हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे। आ, आपका एक बार फिर से दोस्तों स्वागत है आपके अपने YouTube channel study circle 2.0 पर। सो दोस्तों हम लोग पढ़ रहे हैं ड्राइंग, ठीक है। और दोस्तों जो हम लोग ये ड्राइंग पढ़ रहे हैं ये हमारे यहाँ UPBT civil engineering fifth semester में है और आपके यहाँ यानी उत्तराखंड बोर्ड में ये जो ड्राइंग है दोस्तों ये public health engineering and irrigation engineering drawing के नाम से आपके फोर्थ सेम में है, ठीक है। तो आप लोग दोस्तों इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। और इसमें हम पढ़ क्या रहे हैं तो हमारा दोस्तों कैनाल चल रहा है। कैनाल पर एक बेसिक वीडियो मैंने डाल रखा है, आप आ, सभी ने देख लिया होगा। तो उसी में आज हम लोग उसका जो ड्राइंग का पहला वीडियो होगा वो आज लेके आए हैं, ठीक है। जिसमें आज हम पढ़ेंगे दोस्तों कैनाल की ड्राइंग फुली इन कटिंग में, ठीक है, यानी पूर्णतः कटाव में हम लोग जो है आज कैनाल का ड्राइंग पढ़ने वाले हैं। तो बहुत अच्छे से देखना, तीन वीडियो आएंगे जिसमें एक में कटिंग का, ठीक है, वो भी फुली, और फिर एक में पार्शियली कटिंग, पार्शियली फिलिंग और एक में टोटली फिलिंग यानी फुली फिलिंग का ड्राइंग आएगा। तो तीन वीडियो आएंगे, आपका कैनाल खत्म हो जाएगा। इसके बाद हम फिर अपना डैम स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। और कुछ लोगों के कमेंट आते हैं सर बियर पढ़ा दीजिए, तो सब पढ़ा देंगे, ठीक है, परेशान मत होना क्योंकि टॉपिक बहुत कम बचे हुए हैं आपके, ठीक है। चलिए तो पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं दोस्तों सबसे पहले, और फिर इसका जो ड्राइंग होगा उसको कंटिन्यू करेंगे। तो देखिए बोला है कि draw the cross section of a canal, दोनों लैंग्वेज में तो भी परेशान नहीं होना है, ठीक है। बोला है draw the cross section of a canal fully in cutting from the following data, यानी आपको एक कैनाल का क्रॉस सेक्शन ड्रॉ करना है, ठीक है, और कैसा, फुली इन कटिंग, पूर्णतः कटाव में, ठीक है। आपको दे रखा है, इस हिंदी में पढ़ लीजिए, निम्नलिखित आंकड़ों के साथ फुली कटिंग में क्रॉस सेक्शन को ड्रॉ कीजिए, किसका, कैनाल का, तो कैनाल और जोड़ लेना है इसमें। बोला है ब्रेथ ऑफ बेड, यानी जो कैनाल का बेड होता है उसका जो चौड़ाई दे रखा है 3.20 मीटर, यानी तल की चौड़ाई 3.20 metre. Depth of canal 0.80 metre, यानी नहर की गहराई 0.80 metre. Height of embankment 0.80 metre, किनारा ऊंचाई, ठीक है, जो साइड में एम्बैंकमेंट बनाते हैं ना, मिट्टी खोद के जो हम साइड में डालते हैं, उसकी टोटल हाइट दे रखी है। फिर बोला है टॉप ब्रेथ ऑफ एम्बैंकमेंट, जो किनारा तुम बनाए होंगे उसका ऊपरी जो चौड़ाई है वो कितना है, 1.50 मीटर, यानी किनारे की ऊपरी चौड़ाई ये दे रखी है। सर्विस रोड कितना है, निरीक्षण जो सड़क है तुम्हारी वो ये रही, ठीक है, 3.60 मीटर। फिर कहा है assume other data, other data तुम्हें खुद मान लेना है, ठीक है, जो भी रिक्वायरमेंट हो जैसे स्लोप वगैरह तो वो तुम खुद मान लेना। स्लोप सबको याद ही होगा, कटिंग में कितना रहता है, वन रेशियो वन का, हॉरिजॉन्टल भी वन और वर्टिकल भी वन। अगर हॉरिजॉन्टल हम एक मीटर चलेंगे तो वर्टिकल भी एक मीटर चलना पड़ेगा। और जब फिलिंग करते हैं तो वन पॉइंट फाइव रेशियो वन का हम स्लोप लेके चलते हैं, वन पॉइंट फाइव हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल। अब ये क्या है, जिनको हवा नहीं लगी तो कोई दिक्कत ही नहीं है आपको, ठीक है। वीडियो में कंटिन्यू, कंटिन्यू रहिए आप लोग, सब आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोग वो लोग हैं जो बेसिक नहीं देखते, ठीक है, बेसिक वीडियो आप नहीं देखते, सीधे ड्राइंग पे कूद पड़ते हो और फिर कहते हो समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो रिक्वेस्ट है सभी लोगों से कि एक बार बेसिक वीडियो जरूर देख करके आएँ, वरना बहुत दिक्कत होगी, मैं बता रहा हूँ अभी भी, ठीक है। चलिए दोस्तों फिलहाल कंटिन्यू करते हैं आगे। तो देखिए स्टार्टिंग हम करेंगे सबसे पहले कहाँ से, तो कैलकुलेटर का भी यूज़ करना पड़ेगा ना आज तो। चलिए कैलकुलेटर मेरे पास है कि नहीं, ये रहा। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों ड्राइंग, और उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, एक स्केल माननी पड़ेगी। तो मैं एक स्केल मानता हूँ और यही स्केल आपको अपने एग्जाम में भी मान लेनी है, ठीक है, क्योंकि इसी पर सारा का सारा जो हमारा ड्राइंग है वो बन जाता है, ठीक है। तो जो मैं स्केल मान रहा हूँ दोस्तों, वो स्केल मैं मान रहा हूँ वन अपॉन हंड्रेड की, ठीक है। इस पर आपका ड्राइंग बढ़िया बन जाएगा, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमारा जो एन एस एल होगा उसको हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। एन एस एल जो होगा उसको हम सबसे पहले इस तरीके से ड्रॉ करेंगे। जो नेचुरल सरफेस लेवल होगा उसको हम ड्रॉ करेंगे सिंपली, ठीक है। तो मैं कुछ इस तरीके से इसको ड्रॉ करता हूँ। एक आपको फेंट लाइन खींचनी है। अभी मैं पेंसिल और पेन दोनों का यूज़ करूँगा, हालांकि जो मुझे ड्राइंग बनानी है वो मैं बना रहा हूँ किस चीज़ से, पेन से, ठीक है। लेकिन हर जगह मैं पेन यूज़ नहीं कर पाऊँगा क्योंकि मुझे इरेज करना पड़ेगा, तो मैं साथ ही साथ जो पेंसिल है उसका भी यूज़ करूँगा, ठीक है। तो ये तुम्हारा दोस्तों क्या हो जाएगा, ये तुम्हारा हो जाएगा एन एस एल, जिसको हम कहते हैं नेचुरल सरफेस लेवल, ठीक है। यहाँ तक किसी कोई दिक्कत, ठीक है। और थोड़ा सा ना क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा, वैसे मैं जो वीडियो डालूँगा हाई क्वालिटी में ही डालूँगा, ठीक है आपका, और आप लोग देखेंगे तो आपको आसानी से दिख भी जाएगा, ठीक है। लेकिन कोशिश करेंगे तब ना, अब आपको देखना लो क्वालिटी में और वो भी क्वालिटी चाहिए हाई, तो कैसे हो पाएगा, ठीक है। चलिए तो ये हमने एक लाइन खींच ली जो कि हमारा नेचुरल सरफेस लेवल को दिखाएगी, ठीक है। मैं थोड़ा डार्क कर देता हूँ ताकि और क्लियरिटी आए। तो यहाँ तक किसी कोई दिक्कत, चलिए नहीं होनी चाहिए। अब देखिए दोस्तों, अब क्या करना है हम लोगों को, हम लोगों को क्या करना है, तो ध्यान से देखिए। अब यहाँ पर फोकस करिए कि हमारा स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर क्या रहेगा, ठीक है। तो हमारा ये नेचुरल सरफेस लेवल हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे करेंगे खुदाई, ठीक है। नीचे क्या करेंगे, इसकी खुदाई करेंगे और यहाँ बनाएंगे कैनाल, ठीक है। यानी हमें जो है पूरा का पूरा कटिंग में बनाना है ना, तो कितना डेप्थ होगा इसका जल्दी बताइए, जो डेप्थ होगा वो कितना होगा। तो डेप्थ हमें दिया है क्वेश्चन में, depth of canal zero point eight zero metre, तो इसको चेंज कर लीजिए जल्दी से। तो बताइए zero point eight zero metre दे रखा है, इसको सेंटीमीटर में बदलेंगे तो सौ से गुणा करा देंगे तो यानी अस्सी सेंटीमीटर, और डिवाइड भी करना है सौ से तो आ जाएगा आपका आठ एम एम के करीब, ठीक है। दिक्कत किसी को कोई, चलिए नहीं होनी चाहिए। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे नीचे आ जाना आठ एम एम, कितना एम एम आ जाना है, आठ एम आपको आ जाना है नीचे, आप ऐसे आ जाइए आठ एम एम। और देखिए अगर कुछ लोग ये सोच रहे हैं ना कि सर आपका एम डी जीरो पर सेट नहीं है, तो नहीं होगा, क्योंकि थोड़ा सा प्रॉब्लम थी, ठीक है, क्योंकि जिस टेबल पे मैं शूट कर रहा हूँ उस पर और, और भी बहुत सारी चीज़ें रखी हुई है, तो ड्राइंग शीट थोड़ा सा टिल्ड मैंने लगा रखी है, ठीक है, तो इसलिए एम डी जीरो पर नहीं सेट है हमारा, ठीक है। तो आपको परेशान नहीं होना है, बस ध्यान ये देना कि ये जो स्केल है ये तुम्हारी ड्राइंग शीट के पैरेलल होनी चाहिए, ठीक है। खैर इन चीज़ों पर फोकस ना करो, ठीक है, जैसा आपको सेट करना है आप कर लेना, ओके। चलिए तो हमारी डेप्थ कितनी आई थी, आठ एम करीब आई थी, है ना, तो हम आठ एम चले जाएंगे नीचे। देखो ये देखिए हम आठ एम चले जाएंगे दोस्तों नीचे, तो ये हम चले गए, यानी ये हमारी पूरी की पूरी गहराई हमें एक पॉइंट यहाँ मिल गया, ये पूरी डेप्थ हमारी आठ एम एम की हो गई। अब जो हमारा बेड है उसकी चौड़ाई कितनी है जल्दी से देख लो, तो three point two zero metre के समथिंग हमारी जो चौड़ाई है वो दी गई है, ठीक है। देखो breadth of bed three point two zero metre, ठीक है। तो three point two zero multiply hundred कर लेंगे, आपका तीन सौ बीस आ जाएगा। डिवाइड करोगे किससे, सौ से, तो ये तुम्हारा आ जाएगा थ्री पॉइंट टू सेंटीमीटर, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक? चलिए तो अब क्या करिए, थ्री पॉइंट टू सेंटीमीटर तुम चौड़ाई ले लो यहाँ पे। तो चलिए हम चौड़ाई लेते हैं जल्दी से। अब देखना गौर से, मैं ड्राइंग यहाँ पे कंटिन्यू कर रहा हूँ क्योंकि अब चौड़ाई कितनी लेनी है, थ्री पॉइंट टू, तो बना लो यहाँ से आप कहीं से भी थ्री पॉइंट टू, ठीक है, कहीं से भी आप बना लो, आपको बस तीन दशमलव दो सेंटीमीटर चलना है। देखिए एक दो तीन और तीन दशमलव दो मैं यहाँ तक चल जाता हूँ, यहाँ तक, ये देखिए मैं चल गया, ठीक है, समझ में आया। ये जो मैं चला ये पूरा का पूरा क्या है, चौड़ाई है आपका कैनाल का। ये ये जो हम चले हैं ये कैनाल का ब्रेथ है। हालांकि मैं डेप्थ भी दिखा दूंगा अभी, परेशान मत होना। थ्री पॉइंट टू ज़ीरो मीटर, ठीक है, इतना समझ में आ गया। चलिए अब यहाँ पर कटिंग करी गई है, तो कटिंग पर अब ये जो स्लोप देनी है वो हमें देनी है one point one, sorry one ratio one का। समझे कि नहीं समझे? तो अब एक चीज़ ध्यान रखना कि हम कैसे चलते हैं स्लोप, कैसे चलते हैं स्लोप, ये ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है बच्चों को और कभी समझ में ही नहीं आता। तो तुम मुझे ये बताओ, मुझे स्लोप चाहिए यहाँ पे ऐसे, मुझे स्लोप चाहिए ऐसे, ऐसे स्लोप चाहिए ना, ये स्लोप चाहिए मुझे ऐसे, तो मुझे ये स्लोप कैसे मिलेगी? अगर मैं ये वर्टिकल डिस्टेंस ऐसे चल जाऊँ और ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ऐसे चल जाऊँ तो मुझे ये स्लोप मिल जाएगी। तो मैं वर्टिकल कितना चलाऊँ चलूँगा, तो जितनी डेप्थ होगी वो, तो डेप्थ कितनी थी बताओ जल्दी से, डेप्थ कितनी थी? डेप्थ थी तुम्हारी जीरो पॉइंट एट मीटर। तो तुम अगर जीरो पॉइंट एट मीटर तुम वर्टिकल चलोगे तो हॉरिजॉन्टल भी तुम्हें उतना ही चलना है, क्योंकि जो स्लोप का रेशियो है वो है वन रेशियो वन। तो तुम जीरो पॉइंट एट मीटर अगर चलोगे वर्टिकल तो इस तरीके से यहाँ हॉरिजॉन्टल भी तुम उतना ही चलोगे, इस चीज़ को ध्यान रखना। तो स्केल में ये कितना आया था, आठ एम एम, तो आठ एम एम तुम यहाँ से चल जाओगे ऊपर की ओर, क्या चल जाओगे ऊपर की ओर। अब मैं थोड़ा इसको इरेज भी करता जाता हूँ वरना ये पूरा गंदा हो जाएगा, ठीक है। मैं तुम्हें समझा रहा हूँ, बस इतना ध्यान रखना तुम। अब मैं क्या करूँगा, इस पॉइंट से, इस पॉइंट से जो है आठ एम चल गया ऊपर, तो मुझे एक पॉइंट यहाँ मिल जाएगा, और फिर मैं आठ एम एम चल जाऊँगा आगे की ओर, तो मुझे एक पॉइंट मिलेगा ऐसे, और फिर मुझे इसको मिला देना है इसके साथ। तो स्लोप कैसे ली सबको समझ में आ गया होगा।
और जिन्हें समझ में नहीं आया तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। ओके, इस तरीके से, इसी तरीके से इस साइड भी चलना है। तो वर्टिकल तुम कितना चलोगे, आठ एम एम, वर्टिकल चलोगे आठ एम एम, तो वर्टिकल पॉइंट यहाँ मिल जाएगा। इसके बाद आठ एम आगे चल जाओगे हॉरिजॉन्टल, तो तुम्हारा पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा। इसको मिला दोगे इसके साथ तो ये तुम्हारा कैनाल तैयार हो गया, ठीक है। और बस अब इसको बढ़ा देना ऐसे, इसको मैं इरेज कर देता हूँ अब, ठीक है। जो मेरा पेंसिल वाला पोर्शन है, ये जो मेरा पेंसिल वाला पोर्शन है, मैं इसको कर देता हूँ इरेज, ठीक है। और अब मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से बढ़ा देता हूँ, ठीक है। ये, ये मैंने बढ़ा दिया इस तरीके से, ठीक है। चलिए समझ में आ गया इतना कैसे हमने इसको ड्रॉ करा, सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है, मेरे हिसाब से, ठीक है। अब अगर आप चाहें तो डेप्थ दिखा सकते हो यहाँ पे, अगर आपका मन है कि आप डेप्थ दिखाएं तो अब आप डेप्थ दिखा सकते हैं। यहाँ से जो ये डेप्थ है वो कितनी है, तो डेप्थ थी तुम्हारी zero point eight zero metre, ठीक है, ये तुम्हारी डेप्थ है। समझ गए इतना चीज़। चलिए अब तुमने ये तो बना दिया पूरा इसका एक तरीके से क्रॉस सेक्शन, ठीक है, कैनाल का इतना। लेकिन अब साइड में तुम्हें बर्म भी लेना है, बर्म भी लेना है, कितना लेना है सबको पता होगा, बताओ जल्दी। अगर Canal Fully cutting में है तो बर्म गहराई का डेढ़ गुना लेते हैं, गहराई है जीरो पॉइंट एट जीरो, इसका डेढ़ गुना करो जल्दी से, ठीक है। तो जीरो पॉइंट एट जीरो और गुणे वन पॉइंट फाइव कितना आएगा देखो, वन पॉइंट टू मीटर। और वन पॉइंट टू मीटर का मतलब होता है मेरे दोस्तों एक सौ बीस सेंटीमीटर। इसको डिवाइड करोगे सौ से तो तुम्हारा वन पॉइंट टू सेंटीमीटर आ जाएगा। यानी दोनों साइड जो तुम्हें बर्म छोड़ना है वो वन पॉइंट टू सेंटीमीटर का छोड़ना है। तो वन पॉइंट टू सेंटीमीटर इस साइड ले लो, देखो वन पॉइंट टू सेंटीमीटर इस साइड, तो पॉइंट यहाँ मिलेगा, और वन पॉइंट टू सेंटीमीटर देखो वन ये और टू ये, तो तुम्हें पॉइंट यहाँ मिलेगा। इन पॉइंट्स को ध्यान रखना क्योंकि अब यहाँ से तुम्हारे एम्बैंकमेंट बनना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन में अगर एम्बैंकमेंट की हाइट दी हो तो बताओ जल्दी से कितना है। देखो हाइट ऑफ एम्बैंकमेंट कितना दिया गया, zero point eight zero metre, simple था, ठीक है, सिंपल है। देखो ये दिया गया है तुम्हें हाइट जीरो पॉइंट एट जीरो, तो यहाँ से तुम क्या करोगे आठ एम एम ऊपर चले जाओगे, क्योंकि जीरो पॉइंट एट जीरो मीटर को चेंज कर चुके हैं हम लोग स्केल में, आठ एम एम आता है बार बार, ठीक है। पेंसिल कहाँ चला गया भाई, ये रहा, ठीक है। देखो अब आठ एम एम आप क्या करेंगे, ऊपर चल जाएंगे इस तरीके से, आठ एम एम आप चल जाएंगे ऊपर, तो पाँच छः सात आठ, तो आठ एम एम ऊपर जाओगे, यहाँ पे ध्यान दो यहाँ तक, ठीक है। आठ एम मतलब इस हाइट पे तुम्हें रहना है। एक सेकेंड, यानी कहने का मतलब सिर्फ ये है कि जो तुम्हारा एम्बैंकमेंट बनेगा उसकी हाइट ये रहेगी, क्या रहेगी उसकी हाइट, ये रहेगी, ठीक है। लेकिन अब स्लोप कैसे चलना है, तो यहाँ स्लोप तुम्हारी फिलिंग वाली है, मतलब जो मिट्टी खोदे हो वो यहाँ पे डाले हुए हो तुम, ठीक है। तो अब तुम्हें यहाँ जो स्लोप चल रही है वो फिलिंग में चल रही है, तो फिलिंग में जो स्लोप चलते हैं वो चलते हैं one point five ratio one, मतलब अगर हॉरिजॉन्टल चलोगे तुम वन पॉइंट फाइव तो वर्टिकल चलना पड़ेगा एक, यानी एक मीटर अगर वर्टिकल चलोगे तो हॉरिजॉन्टल डेढ़ चलना पड़ेगा। तो पहले तुम ये बताओ कि तुम्हें हाइट पता है, मतलब वर्टिकल डिस्टेंस पता है, तो वर्टिकल कितना चलोगे, वर्टिकल चलोगे तुम कितना, जीरो पॉइंट एट, तो जीरो पॉइंट एट का डेढ़ गुना तुम्हें हॉरिजॉन्टल चलना पड़ेगा, ये ध्यान रखो, तब जाके तुम्हारी जो स्लोप है वो तुम्हें मिलेगी, ठीक है। समझे कि नहीं समझे? अरे भाई साहब ये हाइट तुम कितनी चले, ये वर्टिकल डिस्टेंस कितनी चले ऊपर की ओर, जीरो पॉइंट एट जीरो मीटर। समझने वाली बात है, मैं बता रहा हूँ। स्लोप ही सबसे हार्ड लगती है बच्चों को ड्राइंग में, और सारी चीज़ें ईजी होती हैं। स्लोप अगर नहीं समझ पाए ना तो तुम क्वेश्चन को कर ही नहीं पाओगे, ठीक है ना। हमें स्लोप पता है कैसे लेनी है, हमें स्लोप ऐसे लेनी है, ये स्लोप लेनी है इस तरीके की। ये स्लोप कैसे मिलेगी, आप कहेंगे सर यहाँ से हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस चल जाओ और फिर सीधे वर्टिकल चल जाओ, ये स्लोप मिल जाएगी। तो ये हॉरिजॉन्टल कितनी चल रही है और ये वर्टिकल कितनी चल रही है, तो सर कहेंगे वर्टिकल तो आप चले हो जीरो पॉइंट एट जीरो, ठीक है, यानी वर्टिकल चलना है एक के रेशियो में और उसका डेढ़ गुना चलना है हॉरिजॉन्टल, तो डेढ़ गुना कितना हो जाएगा जल्दी बताओ, जीरो पॉइंट एट का डेढ़ गुना कितना हो जाएगा? अरे भैया बारह एम एम हो जाएगा क्या? देखो मैं बताता हूँ, अरे जीरो पॉइंट एट जीरो और इसका डेढ़ गुना यानी वन पॉइंट फाइव कितना आ रहा है, देखो वन पॉइंट टू आ गया ना, यानी वन पॉइंट टू सेंटीमीटर मुझे चलना है हॉरिजॉन्टल। तो मैं अब चलता हूँ, इसको इरेज कर देता हूँ, ठीक है। तुम पूरी ड्राइंग और गंदी करवा रहे हो समझाने के चक्कर में, लेकिन समझते जाओ वरना कोई नहीं समझाएगा, ऐसा मैं बता रहा हूँ तुम्हें, ठीक है। तो तुम यहाँ से पहले क्या करो, बारह एम एम चल जाओ, देखो ये पाँच पाँच दस और दो बारह एम एम यहाँ आएंगे, और अब तुम सीधा ऊपर चल जाओ। तो ऊपर तो क्या चलना, ऊपर हमें पॉइंट पता है यहाँ मिल जाएगा कहीं पे, ठीक है दोस्तों। और थोड़ा सा ना आज स्टैंड इतना ख़तरनाक तरीके से मैंने सेट कर रखा है कि मुझे पता बहुत दिक्कत हो रही है यार उसको शूट करने में वीडियो, है ना। एक सेकंड रुकिए प्लीज़, आप लोग थोड़ा सा वेट करिए, मैं इसको थोड़ा सही करने की कोशिश करता हूँ। चलिए ये पॉइंट मुझे कहाँ मिलेगा, ये पॉइंट मुझे मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए प्रॉब्लम ही सॉल्व करा लेंगे हम, ठीक है। ये चले थे हम यहाँ तक बारह एम एम, यहाँ वर्टिकल चल दिए, और ये पॉइंट अब तुमको यहाँ मिला देना है, तो तुम्हारी ये स्लोप बन जाएगी, ठीक है। समझ गए, ये तुम्हें स्लोप कितनी मिल गई तुम्हें सबको पता होना चाहिए। ये, आ, ये स्लोप चले थे हम वन रेशियो वन, और ये जो स्लोप चले हैं ये चले हैं वन रेशियो फाइव, हाँ, one point five ratio one, ये ध्यान रखना, ठीक है। और इस पेंसिल को थोड़ा सा इरेज कर लो क्योंकि इसका यूज़ अब नहीं है, ठीक है। अब ये एम्बैंकमेंट की जो ऊपरी चौड़ाई है वो हमें दी गई है क्वेश्चन में, कहाँ चला गया क्वेश्चन? एम्बैंकमेंट की ऊपरी चौड़ाई 1.50 मीटर, तो यानी डेढ़ सौ सेंटीमीटर, और डेढ़ सौ सेंटीमीटर को सौ से तुम भाग दोगे तो 1.5 सेंटीमीटर आएगा। इसलिए ये स्केल बहुत आसानी से तुम्हें ले लेनी चाहिए क्योंकि ये हेल्प करती है, ठीक है। चलिए, तो ये तुमने ले ली, अब तुम चल जाओ 1.5 सेंटीमीटर सामने की ओर, तो ये तुम्हारा यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। तो ये तुम्हारी क्या हो जाएगी, एम्बैंकमेंट की ऊपरी चौड़ाई हो जाएगी जो तुमने लेनी है, ठीक है। अब फिर से वही स्लोप तुम्हें ऐसे चलनी है, यही स्लोप चलनी है इसी रेशियो में। तो अब ये स्लोप कैसे मिलेगी तुम्हें? अरे तुम्हें अब स्लोप चाहिए ऐसे, ऐसे स्लोप चाहिए ये ऐसे, तो ये कैसे मिलेगी? पहले तुम ये वर्टिकल चलो 0.8 और 0.8 का डेढ़ गुना यानी हॉरिजॉन्टल तुम चलो आगे 12, मिल जाएगी अपने आप, ठीक है। चलिए तो चलते हैं हम लोग। तो 0.8 सामने तो बिल्कुल यहीं आ जाएगा पॉइंट, इसका 0.8 जो सामने आएगा वो बिल्कुल यहीं आएगा, ध्यान से देखो यहाँ तक। अब सामने और चलना है तुम्हें 1.2, तो चल जाओ जल्दी से। तो 1.2 तुम्हारा कहाँ तक आएगा, यहाँ तक, इस जगह तक, ये जो पॉइंट है ना यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक। तो इसको मिला दो इसके साथ, ठीक है। तो ये तुम्हारी स्लोप बन चुकी है, यानी ये एम्बैंकमेंट तुम्हारा बन चुका है। ये क्या बन गया, ये तुम्हारा बन गया एम्बैंकमेंट, समझ में आया। और ये जो स्लोप दी है तुमने, ये भी तुमने 1.5 रेशियो 1 ही दी है, ठीक है। अब जो टॉप ब्रेथ है वो थोड़ा सा दिखा दो। देखो एमडी को कैसे घुमाना पड़ रहा है, आज मैंने ध्यान नहीं दिया स्टार्टिंग में ही, तो स्टैंड बार बार प्रॉब्लम कर रहा है। चलिए कोई नहीं, लेकिन वीडियो तो अब हम रुकाएंगे नहीं, पूरा कंटिन्यू ही कर देंगे, ठीक है। ये कितना था तुम्हारा जो टॉप ब्रेथ था, one point five, one point five zero metre, ठीक है। और आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे से देख पा रहे होंगे जो भी चीज़ें मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, ऐसा तो है नहीं कि कुछ दिख ना रहा हो, सब दिख रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। इस तरीके से देखते रहो, ठीक है। तो ये हमने इस तरीके का एम्बैंकमेंट बना लिया, ओके। चलिए अब इत, ये चीज़ भी सबको पता होगी, ये सभी को पता होगा कि इस साइड का एम्बैंकमेंट का टॉप और इस साइड का जो डोला होता है बराबर पे ही होता है, इस तरीके से। तो ये लाइन हमने आगे बढ़ा ली, ठीक है। और बर्म जो हमारा था वो बर्म कितना था ये दिखा दीजिए थोड़ा सा। तो ये जो बर्म का पॉइंट है यहाँ से यहाँ तक ये 1.5 डी है। इसी तरीके से यहाँ पे भी 1.5 डी ही है आपका, ध्यान से देखना, ये भी आपका 1.5 डी है।
वन पॉइंट फाइव डी, ये भी वन पॉइंट फाइव डी है तुम्हारा, समझिए इस चीज़ को, ठीक है। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक किसी को नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए तो अब हमें क्या करना है दोस्तों, इस साइड बनाना है जो हमारा दूसरा एम्बैंकमेंट है वो, और ध्यान रखिएगा कि इसमें आपको साथ ही साथ डोला भी बनाना है, साइड में सर्विस रोड भी बनाना है, तो इस चीज़ को भी ध्यान रख के आपको चलना है, ठीक है। चलिए तो मैं इस स्केल को करता हूँ यहाँ पे सेट, और इसके बाद इसको करता हूँ आगे कंटिन्यू। तो मैं पेंसिल का यूज़ करूँगा। देखिए अब यहाँ पे मुझे जो बनाना है ना डोला, ठीक है, यहाँ पे बनेगा मेरा डोला, तो उसका भी स्लोप यहाँ पे वही फिलिंग वाला है 1.5, और ये करके लेना है हमें। तो देखिए स्लोप हमें ऐसे लेनी है, ऐसे। तो ये स्लोप मुझे ऐसे कैसे मिलेगी इस पॉइंट से? तुम कहोगे सर जी पहले तुम यहाँ पे हॉरिजॉन्टल चल जाओ और फिर सीधे वर्टिकल चल जाना। तो मैं हॉरिजॉन्टल कितना चलूँगा क्या मुझे पता है? नहीं, लेकिन मुझे वर्टिकल पता है। वर्टिकल कितना होगा ये वाला, ये जो वर्टिकल पूरा हाइट होगा ये इस एम्बैंकमेंट की हाइट के बराबर होगा, यानी ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो मीटर। तो यानी अगर मैं वर्टिकल चल रहा हूँ ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो मीटर, तो उसका डेढ़ गुना हॉरिजॉन्टल चल रहा है, मतलब बारह एम एम। समझ गए? तो मैं इसको करता हूँ इरेज, और इस पॉइंट से ब्लैक पेन कहाँ चला गया, एक सेकंड दोस्तों, ओ भाई साहब ब्लैक पेन कहाँ चला गया, ये रहा, ठीक है। चलिए तो हम यहाँ से पहले बारह एम एम चल जाएंगे ऐसे, और फिर वर्टिकली आठ एम एम, और इसको मिला देंगे इसके साथ ऐसे, तो ये हमारा इस साइड कवर हो जाएगा, ठीक है। अब ये डोला बनाना है, डोला की टॉप ब्रेथ सबको पता होगी कितनी ली जाती है, बताओ जल्दी से कितनी ली जाती है, आधा मीटर, zero point five zero centimetre ली जाती है ना, या मीटर में पॉइंट फाइव जीरो मीटर होती है। पॉइंट फाइव जीरो मीटर यानी सौ से गुणा कराएंगे तो पचास सेंटीमीटर, और पचास सेंटीमीटर को डिवाइड करोगे सौ से तो तुम्हारा पाँच एम एम आएगा। तो तुम्हें क्या करना है, पाँच एम एम बिल्कुल सीधे चले जाना है, पाँच एम एम तुम्हें पहले बिल्कुल सीधे चले जाना है कुछ इस तरीके से, और फिर से जो वही स्लोप है वो तुम्हें लेनी है, लेकिन नीचे तक नहीं आओगे, नीचे तक तुम नहीं आओगे, ये ध्यान रखना, नीचे तक नहीं आना होता है तुम्हें। तुमने अभी जो ये बनाया ये तो इसकी टॉप ब्रेथ है, ये देखो ध्यान से, ये टॉप ब्रेथ है जो कि तुम चले हो कितना, ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो मीटर, ये टॉप ब्रेथ है आपके डोला की, ठीक है। अब आपको अगर ये पता है ना कि डोला की हाइट कितनी होती है, तो डोला की हाइट भी उसकी टॉप ब्रेथ के बराबर ही होती है, मतलब ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो यानी पाँच एम एम। तो पाँच एम एम पहले तुम नीचे आ जाओ, इस तरीके से, मतलब यहाँ तक। इस लेवल पे तुम्हें क्या बनाना है, सर्विस रोड बनाना है, यहाँ ध्यान रखना। इस लेवल पे तुम्हें यहाँ लेफ्ट में सर्विस रोड बनाना है, यहाँ पे सर्विस रोड, ठीक है। और फिर यहाँ से तुम्हें ये स्लोप नीचे लेकर के आनी है। कैसे, ऐसे क्या करना है, नीचे लेकर के आनी है तुम्हारी जो स्लोप है वो। तो ध्यान से समझना इस चीज़ को, ध्यान से समझना, मैं बता रहा हूँ अभी भी। तुम्हें स्लोप कैसे चाहिए, ये तुम्हारा डोला ऐसे आना चाहिए, ऐसे, समझे कि नहीं समझे। तो ये स्लोप तुम्हें कैसे मिलेगी, ये स्लोप तुम्हें कैसे मिलेगी, तुम कहोगे सर ये जो वर्टिकल डिस्टेंस इतनी, ये नीचे आ जाओ तुम, मतलब zero point five zero metre, और फिर यहाँ आगे हॉरिजॉन्टल चल जाओ। तो ये फिलिंग में ही चल रहे हैं हम लोग। तो अगर वर्टिकल हम चलेंगे zero point five zero metre, यानी डोला की हाइट के बराबर अगर मैं वर्टिकल डिस्टेंस चलता हूँ zero point five zero metre, तो हॉरिजॉन्टल उसका डेढ़ गुना हो जाएगा। ध्यान रखना, ध्यान रखना भैया, अगर ये मैं चल रहा हूँ पचास सेंटीमीटर तो उसका डेढ़ गुना जो पचहत्तर सेंटीमीटर होगा वो मैं आगे चलूँगा, ठीक है। तो मैं इसको इरेज करता हूँ, समझ में आ गया होगा समझने वालों को, ठीक है। चलिए तो अब मैं जल्दी से क्या करता हूँ, पहले चलता हूँ जो वर्टिकल डिस्टेंस है मेरी, तो मेरी ऊपर से वर्टिकल डिस्टेंस ये हो जाएगी। और अरे यार तुम ऐसा करो डेढ़ गुना भी निकाल लो, जिनको कन्फ्यूजन हो रही है ना, जीरो पॉइंट फाइव जीरो इसका डेढ़ गुना यानी वन पॉइंट फाइव से गुना कितना आएगा, पचहत्तर एम आ गया, ठीक है, समझ गए। चलिए तो अब तुम्हें क्या करना है, साढ़े सात जो है आगे भी बढ़ जाना है यहाँ से, ऐसे देखियो पाँच छः सात, ये तुम आगे बढ़ जाओगे इस तरीके से, इस पॉइंट पे तुम आ जाओगे। और इस पॉइंट पर आने के बाद ये जो तुम्हारा डोला है तुम इसको कनेक्ट कर दोगे इसके साथ इस तरीके से, और इसको बस आगे बढ़ा दोगे ऐसे, तो ये तुम्हारा सर्विस रोड बन जाएगा आगे। लेकिन सर्विस रोड की चौड़ाई भी फिक्स है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो मैं इस पेंसिल्स वगैरह पार्ट को सब का सब इरेज कर देता हूँ क्योंकि पूरी ड्राइंग गंदी हो जाएगी इसके लिए। चलिए थोड़ा जूम आउट करते हैं, आपको दिख नहीं रहा है ना, मैं थोड़ा जूम आउट करता हूँ, ठीक है, अब दिख रहा होगा, ठीक है। और ये तुम्हारा नेचुरल सरफेस लेवल है ना, तो इसको मैं लिख देता हूँ एन एस एल, ठीक है, नेचुरल सरफेस लेवल, ठीक है। चलिए अब तुम्हारा जो ये रोड है वो कितना है, थ्री पॉइंट सिक्स जीरो यानी तीन दशमलव छः सेंटीमीटर। कैलकुलेट मत करो, सीधा कर लो, ठीक है, क्योंकि स्केल में चेंज करना सबको आता है। तो थ्री पॉइंट सिक्स तुम्हें लेना है तो यहाँ से ले लो तुम थ्री पॉइंट सिक्स, तो ये बिल्कुल फिक्स है यहीं तक, ये बिल्कुल तुम्हारा फिक्स है यहाँ तक, यहाँ तक तुम्हारा क्या है, ये सर्विस रोड है, ये ध्यान रखना। ये तुम्हारी सर्विस रोड की चौड़ाई है, यहाँ से यहाँ तक की ये तुम्हारा सर्विस रोड हो गया three point six zero metre जो तुम्हारा सर्विस रोड है। अब देखिए दोस्तों, मैं तुम्हें एक चीज़ और बताने वाला हूँ कि साइड में ड्रेन भी बना दी जाती है। जो साइड में तुम्हें ड्रेन बनानी है ना, नाली जिसको कहते हैं, वो भी बना दी जाती है। तो ड्रेन की डेप्थ भी तुम्हें कितनी रखनी होती है। अब देखो मैं यहाँ इस डॉलर की हाइट भी दिखा देता हूँ, मैंने वो नहीं दिखाई ना अभी। ये जो हाइट है ना, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की ये जो हाइट है, ये जो हाइट है वो मैं यहाँ दिखा देता हूँ, ये कितनी है, पॉइंट फाइव जीरो मीटर, ठीक है, ये ध्यान रखना। और जो ये तुमने स्लोप दे रखी है यहाँ पे, ये स्लोप तो तुम्हारी वही है, फिलिंग में कटिंग में है तो वन रेशियो वन की हो जाएगी। ये जो स्लोप है ये तुम्हारी one point five ratio one में तुम्हारी दी गई है, ये जो तुम्हारी स्लोप दी गई है यहाँ पे, ठीक है ना। चलिए इतना सबको समझ में आ गया। हाँ मैं ड्रेन की बात कर रहा था कि मुझे ड्रेन बनानी है यहाँ पे साइड में, तो मैं ड्रेन कैसे बनाऊँगा, ठीक है, उसको उस चीज़ को तुम्हें ध्यान से जो है यहाँ पे देखना है, ठीक है। चलिए तो देखिए ड्रेन तुम कैसे बनाओगे। आ, ड्रेन देखिए हो सकता है तुम सर्विस रोड से बिल्कुल सटा सटा करके भी बना सकते हो या थोड़ा उसमें गैप भी तुम दे सकते हो और फिर आगे चल करके इसको बना सकते हो, ठीक है, अगर आपकी मर्ज़ी है तो। तो अब देखिए कैसे बनाएंगे हम यहाँ पे जो हमारी ड्रेन होगी, ड्रेन कुछ इस तरीके से बनेगी हमारी, देखो ऐसे इस तरीके की ड्रेन बनेगी हमारी, इस तरीके से क्या होगी हमारी ड्रेन बनेगी कुछ, ठीक है। और फिर ये हमारा नेचुरल सरफेस लेवल आगे निकल जाएगा। और इस ड्रेन की जो ये चौड़ाई है ये पचास सेंटीमीटर और ये जो गहराई है वो भी पचास सेंटीमीटर ही रहती है। समझे इस चीज़ को कि नहीं समझे? थोड़ा बहुत समझ में आ गया कि नहीं आ गया? और ये स्लोप तुम्हें देनी है, कितनी स्लोप दोगे ये? तो ये स्लोप तुम्हारी कटिंग की है, तो ये तुम्हारी जो स्लोप होगी वही एक रेशियो एक में ही रहेगी, इसमें कंफ्यूज मत होना कि क्या रहेगी, ठीक है, वही रहेगी वन रेशियो वन जो तुम्हारी स्लोप होगी। समझे इस चीज़ को कि नहीं समझे? कोई दिक्कत यहाँ तक किसी को बताओ, कोई दिक्कत यहाँ तक किसी को नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए तो मैं इसको पहले बना के तुम्हें दिखाता हूँ कैसे इसको हम बनाएंगे। चलिए ओके, चलिए पहले हम इतनी स्लोप चल लेते हैं यहाँ पे, जो देखो ध्यान से, ये जो ऊपर जो सर्विस रोड है उसको तो ये एक स्लोप चाहिए ऐसे नीचे, तो क्या कितनी स्लोप देनी है हमें, तो ये डिस्टेंस कितनी है तुम ये बताओ। अरे सर्विस रोड और एनएसएल के बीच में ये गैप कितना बचा ये बताओ मुझे। तो तुम ये चले थे कितना पॉइंट फाइव जीरो मीटर, और पूरा ये कितना था, पूरा कितना था ये, अरे पूरा एम्बैंकमेंट की हाइट कितनी थी तुम वही ये बताओ, पॉइंट एट जीरो था, तो यानी ये आपका तीस सेंटीमीटर बचा है। तो अगर वर्टिकल डिस्टेंस तीस है तो हॉरिजॉन्टल कितना चलना पड़ेगा जल्दी बताओ। अरे भैया वर्टिकल तीस है तो हॉरिजॉन्टल पैंतालीस चलोगे, मतलब साढ़े चार एम एम। तो तुम पहले तो साढ़े चार एम एम आगे जाओगे कुछ इस पे, और इस तरीके से ये तुम पहले तो एक स्लोप दे दोगे इसको ऐसे, और ये तुम अपना जो एन एस एल है उसको मिला दोगे इस तरीके से। अब तुम बनाओगे ड्रेन यहाँ पे। अब तुम क्या करोगे, अब बनाओगे ड्रेन जो तुम्हारी होगी ऐसे ऐसे और ऐसे, ठीक है। चलिए तो अब हम ड्रेन को बनाना यहाँ पे क्या करते हैं, शुरू करते हैं। किस तरीके से ये बनाई जाएगी ड्रेन। अब बनेगी तुम्हारी ऐसे, ऐसी बनेगी ड्रेन, ऐसे ऐसे, ठीक है। ध्यान से समझना इस चीज़ को। तो अब ड्रेन में ये स्लोप तुम कैसे दोगे, ये वाली स्लोप, तो तुम कहोगे सर पहले तुम ये जितनी डेप्थ होगी इस कैनाल की, ड्रेन की, तो वो डेप्थ तुम ऐसे चल जाओ और फिर ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस चल जाओ, तुम्हें ये स्लोप मिल जाएगी। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल सही सोचा है तुम लोगों ने। अगर पल्ले ना पड़ रहा हो ना तो परेशान मत हो, अभी वीडियो छोड़ दो थोड़ी देर के लिए और फिर से इसको थोड़ी देर बाद देखना, और डीमोटिवेट बिल्कुल मत होना, कोशिश में बिल्कुल मत हारना, क्योंकि अगर आपने कोशिश हार ली ना तो मतलब ये सोच लीजिए पूरे यूट्यूब पर तुम्हें कोई नहीं समझा पाएगा फिर, मैं सच बता रहा हूँ। इतना ईजी तरीके से समझा रहा हूँ, मतलब इतना ईजी कि मतलब इतना ईजी हो ही नहीं सकता मेरे हिसाब से, कहीं नहीं हो सकता, एकदम छोटे बच्चे की तरह समझा रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। तो कंटिन्यू रहिए, हिम्मत मत हारिए, आपको एटलीस्ट समझ में आएगा, चाहे आपको चार बार वीडियो ही क्यों ना देखना पड़े। और मेन कॉन्सेप्ट बताऊँ तो स्लोप का है, अगर आपने स्लोप समझ ली ना तो आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाएगी, लेकिन स्लोप ही समझ में ना आएगा तो कुछ ना समझ में आएगा, ठीक है। चलिए, तो हमें ये जो नीचे चलना है वर्टिकल डिस्टेंस, वो कितना चलना है, ड्रेन की गहराई के बराबर। तो जो ड्रेन की गहराई है वो पचास सेंटीमीटर है, मतलब पाँच एम एम। तो आप क्या करेंगे, पाँच एम एम चल जाएंगे नीचे, पाँच एम एम क्या चल जाएंगे, नीचे चल जाएंगे। मैं स्लोप दे रहा हूँ तो मैं पाँच एम एम चलूँगा नीचे, ठीक है। अब मैं कटिंग में जा रहा हूँ, ध्यान रखना, और पाँच एम एम फिर मैं आगे हो जाऊँगा, पाँच एम एम आगे हो जाऊँगा, तो मुझे ये स्लोप मिल जाएगी। क्या हो जाएगी, ये मुझे स्लोप जो है मिल जाएगी ड्रेन की साइड वाली, और उसकी जो चौड़ाई है वो भी मुझे पचास एम एम ही रखनी और पचास सेंटीमीटर ही रखनी है, ठीक है। यानी कि मेरा इसमें हो जाएगा पाँच एम एम स्केल में, ठीक है, ये इस तरीके से। और फिर मुझे इस साइड स्लोप भी देना है, ठीक है, क्योंकि ड्रेन तुम्हारी ऐसी होगी ना महाराज, ऐसे ऐसे होगी ड्रेन। तो मैंने ये स्लोप बनाई है अभी वन रेशियो वन में, तो उसके लिए मैं पचास ये चला और पचास एम एम ये चला, ध्यान देना। अब ये चौड़ाई जो है वो भी मुझे पचास ही चलनी है। फिर मुझे ये स्लोप चाहिए, ये वाली, ये वाली मुझे स्लोप चाहिए, तो ये वाली स्लोप मैं कैसे चलूँगा, अगर मैं यहाँ से ये पचास चल जाऊँ और फिर ऊपर पचास चल जाऊँ और इसको ऐसे मिला दूँ तो ये मुझे मिल जाएगी स्लोप। अब समझ में आ रहा हो थोड़ा बहुत, ठीक है। चलिए, तो इतना हो गया, और बैकग्राउंड में नॉइज़ भी आने लगा, ठीक है, तो जल्दी से ख़त्म करना वरना कॉपीराइट वगैरह का डर रहता है भैया, ठीक है। तो ये हो गया इतना, चौड़ाई चल दी है हम लोग, ये क्या चल रही है चौड़ाई। अब हमको पचास एम एम फिर से आगे चलना है, तो पाँच एम एम आगे चले और पाँच एम एम ऊपर चल दिए और इसको मिला दिए इसके साथ कुछ इस तरीके से, ये देखिए, और फिर सीधे निकल जाएंगे हम सामने की ओर, तो ये तुम्हारा एन एस एल हो जाएगा, ठीक है। चलिए ख़त्म, ड्रेन ख़त्म, कैनाल ख़त्म, हर चीज़ ख़त्म। इस तरीके से ये तुम्हारा हो गया, ये नेचुरल सरफेस लेवल है तुम्हारा। और ये क्या है तुम्हारा, ये तुम्हारा चौड़ाई है, जो तुम्हारा ड्रेन है वो, तो ये कितना है, 0.50 मीटर, यानी 50 सेंटीमीटर। और इसका जो डेप्थ है वो तुम अगर दिखाना चाहो तो दिखा सकते हो, ये डेप्थ कितना है ये, तो ये डेप्थ भी तुम्हारा इतना ही है, कितना, 0.50 मीटर। और एक चीज़ और बोलना चाहूँगा कि जो लोग सीधे वीडियो ओपन किए हुए हैं और सीधा ड्राइंग शीट सेट करके ड्राइंग बना रहे हैं तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। मैं बोलना चाहूँगा अपनी ओर से, मैं चाहूँगा कि एक बार ना आप सारी की सारी जो कैनाल की ड्राइंग है वो एक बार रफ में ट्राई करें और थोड़ा सा बड़ी बड़ी बना करके देखें। पहले इतना पार्ट सीखें कि कैसे हम स्लोप लेते हैं, फिर जब ये बनने लगे तो साइड में पेज में ये बना करके देखें कि अच्छा ऐसे चलते हैं तो उसका डेढ़ गुना इतना आएगा, अच्छा ऐसा चलना पड़ता है, तब जाके सीखोगे। अगर सीधे एमडी लेके बैठे हो ना तो दिक्कत आएगी, बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी। तो कोशिश करना कि पहले एक बार रफ में सीखना। तो क्या तुम्हें इतना पूरा ड्राइंग समझ में आ गया? क्योंकि ड्राइंग तो फिनिश हो गया, ड्राइंग जो है तुम्हारा वो पूरा फिनिश हो गया। देखिए दोस्तों ड्राइंग तुम्हारा पूरा का पूरा यहाँ पे फिनिश हो चुका है। देखो ध्यान से, ड्राइंग तुम्हारा पूरा मैंने फिनिश करा दिया, आपका क्वेश्चन पूरा फिनिश है। इसको थोड़ा सा मैं इरेज कर दूँ, क्वेश्चन तुम्हारा हो गया पूरा का पूरा और इसकी ड्राइंग भी पूरी की पूरी फिनिश हो चुकी है क्वेश्चन की, कुछ नहीं बचा इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन में कुछ नहीं बचा। जो जो दिया था वो हमने पूरा का पूरा दिखा दिया है इस पूरे के पूरे क्वेश्चन में, बस इस तरीके से बनाना था। सर्विस रोड दिखा दिया, टॉप ब्रेथ दिखा दी एम्बैंकमेंट की, हाइट दिखा दी, डेप्थ दिखा दी, ब्रेथ दिखा दी, सारी सारी चीज़ें दिखा दी। और जो हमें मानना था स्लोप वगैरह वो हमने मान लिया, ठीक है। हालांकि तुम्हें यहाँ स्लोप दिखानी है, अगर ड्रेन में दिखा सकते हो, ये भी वन रेशियो वन में है इस साइड, और इस साइड भी वन रेशियो वन में ही तुम्हारी स्लोप जो है दी गई है। तो ये तुम्हारा दोस्तों क्या हो जाएगा, क्रॉस सेक्शन है ये तुम्हारा, ये क्या है, ये तुम्हारा है क्रॉस सेक्शन, क्रॉस सेक्शन, ठीक है, of canal fully in cutting, fully in cutting, ठीक है, फुली इन कटिंग में क्या है ये उसका क्रॉस सेक्शन है। तो इस तरीके से बनाना होता है और आई होप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आई होप आप इसको बनाएंगे, ठीक है, और ट्राई भी करेंगे। और मुझे अभी ये लगेगा दोस्तों कि आप लोगों को उतना बेस्ट समझ में नहीं आया होगा, ठीक है, पहली बार में नहीं आएगा भाई। मैंने भी जब पहली बार ड्राइंग पढ़ी थी ना, और सच में बताऊं कैनाल की पढ़ी थी, तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा था। मैं पता सबसे ज़्यादा कंफ्यूज कहाँ था, मैं सबसे ज़्यादा कंफ्यूज था कि ये स्लोप कैसे चल जाते हैं भाई लोग, मेरे को ये स्लोप ही नहीं आज तक समझ में आई थी। फिर मैं एक बार बैठा, मैंने देखा कि अच्छा हॉरिजॉन्टल इतना चलते हैं तो वर्टिकल इतना चलना पड़ता है, कटिंग में इतना होता है, फिलिंग में इतना होता है। फिर उसी के बेस पे पूरा का पूरा जो ड्राइंग था वो इतना ईजी हो गया था, इतना ईजी हो गया था उम्मीद से भी ज़्यादा। तो पहले आप फोकस करना कि आप स्लोप सही चल पाते हैं या फिर नहीं चल पाते हैं। अगर आप स्लोप सही से चल गए तो फिर आपके लिए सारा का सारा काम ईजी हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल भी आपको हार्ड नहीं लगेगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और मैं रफली भी बता रहा हूँ कि अगर तुम्हें ये स्लोप चाहिए तो पहले तुम ये हॉरिजॉन्टल चलो और ये वर्टिकल चलो, तुम्हें ये स्लोप चाहिए तो पहले ये हॉरिजॉन्टल चलो, ये वर्टिकल चलो। कितना आसानी से मैं तुम्हें समझा रहा हूँ, लेकिन कोशिश करना दोस्तों कि समझ में आ जाए एक दो बार में ही, ठीक है। ठीक है, कोशिश करेंगे तो आ जाएगा, इतना हार्ड नहीं है, ठीक है। तो ये पहला जो ड्राइंग होता है हमारा, ठीक है, वो हमारा यहाँ पे फिनिश हो गया, ठीक है, बहुत ही अच्छे तरीके से। और अगर नेमिंग वगैरह करनी है तो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है कि ये सर्विस रोड है तुम्हारा और ये तुम्हारा डोला है, ये एम्बैंकमेंट में लिख ही दिया, ठीक है। ये बेड है, हालांकि जगह कम बची हुई तो मैंने नहीं लिखा, वरना गंदा हो जाएगा ये, ठीक है, क्योंकि मुझे इसका थंबनेल भी शूट करना है अभी। ओके, चलिए तो फिर मिलते हैं दोस्तों जो इसकी अगली ड्राइंग होगी, मतलब canal in partially cutting and filling में। ओके, चलिए, थैंक यू.